जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। जिस इंसान पर माँ लक्ष्मी मेहरबान हो जाए उसके घर कभी पैसों की तंगी नहीं रहेगी। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए लोग घर में तरह-तरह के उपाय भी करते रहते हैं। ऐसी मान्यता है कि जिस घर पर माँ लक्ष्मी की कृपा रहती है वहाँ कुछ शुभ संकेत भी दिखाई देते हैं। संकेत इशारा भी अमीर होने से पहले दिखाई दे सकते हैं। उल्लू को माँ लक्ष्मी का वाहन माना जाता है। ऐसे में अगर अचानक आपको उल्लू नजर आ जाए तो यह शुभ माना जाता है। इसका मतलब है कि जल्द ही धन लाभ के साथ खुशियां आने वाली है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब आप सुबह उठे और आपको कोई झाड़ू लगाते हुए दिख जाए तो यह भी शुभ माना जाता है। इसका मतलब है कि आपको जल्द ही धन लाभ होने वाली है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार अगर कबूतर को छोड़कर कोई चिड़िया आपके घर में घोंसला बना ले और अंडे दे दे तो काफी शुभ माना जाता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी को साफ सफाई बहुत पसंद है। जिस घर में साफ सफाई होती है माता लक्ष्मी उस घर में वास करती है। सुबह उठते ही कानों में शंख की आवाज आना आपके घर में माँ लक्ष्मी के आगमन का संकेत देता है। यदि आपकी दाहिनी हथेली में लगातार खुजली हो रही है तो यह भी धन प्राप्त का शुभ संकेत है। यदि आपके घर में कोई चिड़िया आकर घोंसला बना दे तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। अगर आपके आंगन में सफेद कबूतर आकर बैठने लगे तो फिर आपके प्रसन्न हो जाना चाहिए, आपका अच्छा समय शुरू होने वाली है। अगर आपके घर में सामने अचानक गाय आकर खड़ी हो जाए तो समझ लीजिए आपके जीवन में खुशियां आने वाली है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करके अपना राय जरूर लिखें।